Good morning students, welcome to my YouTube channel mathematics with Avi Garg. स्वागत है स्टूडेंट्स आप सभी का फिर से मेरे चैनल पर। हमने अभी स्टार्ट किया था Taylor series method, ठीक है, उसका आज हम एक और example देख रहे हैं। प्रीवियस लेक्चर में ही स्टार्ट किया है, वहाँ एक क्वेश्चन देखा था, ठीक है, आज और देख रहे हैं एक क्वेश्चन। Taylor series method का यूज़ करते हुए आपने Initial Value Problem दी हुई है एक, उसका solution निकालना है। किस पर? T is equals to zero point two पर। पढ़ लेते हैं question. Using Taylor series method find the solution of the initial value problem. वो क्या दी है? D y upon d t plus y is equals to minus two t, जहाँ पर वाई ज़ीरो आपको दिया हुआ है minus one. Initial value problem है तो इनिशियल कंडीशन भी ऑफकोर्स दी होगी। परिभाषा मैंने आप लोगों को बताई थी Initial Value Problem की अच्छे से प्रीवियस लेक्चर में स्टार्ट जब हमने किया था, देखी थी, तो आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। Y zero is equal to minus one दिया हुआ है, इसका मतलब टी नॉट है वो जीरो है और जो why not है वो है माइनस वन। Why not क्या शो करता है? टी नॉट पे वाई की वैल्यू। ये टी नॉट हो गया, उस पर वाई की वैल्यू क्या है? Minus one. अगर सिंपल वाई लिखा हुआ है तो ऑफकोर्स इसका मतलब है वाई टी। यहाँ हम लोग देख सकते हैं y केवल t का ही फंक्शन है और कोई यहाँ वेरिएबल नहीं लिया हुआ। तो t बराबर ज़ीरो पॉइंट टू पे हमें वैल्यू निकालनी है। T बराबर ज़ीरो पे t की वैल्यू जब ज़ीरो है, हमें तो y की वैल्यू दी हुई है। जब t zero है जब तो y की वैल्यू दी हुई है कितनी है? माइनस वन। और t बराबर ज़ीरो पॉइंट टू पे हमसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कितनी होगी वैल्यू। यहाँ आप लोगों को एक चीज़ दी हुई है h is equal to zero point one. तो h हम लोगों ने पहले भी बताया था आपको क्या होता है, t minus T naught, ठीक है। हम लोगों ने जब इसका डेरिवेशन पढ़ा था Taylor series method का, वहाँ पर यही लिखा था। एक्चुअली में इसका मतलब क्या है, जैसे h आप लोगों के पास यहाँ पर दिया हुआ है ज़ीरो पॉइंट वन, ठीक है, तो यहाँ पर टी नॉट सबसे पहली वैल्यू क्या है, ज़ीरो। अब टी वन क्या आएगा, जीरो में ऐड कर देंगे ज़ीरो पॉइंट वन, क्योंकि टी नॉट आप लोगों को दिया हुआ है। टी की वैल्यू हमें निकालनी है तो एच में इधर भेज दोगे, टी जीरो को ऐड ही तो करोगे, तो एच में टी जीरो को ऐड करा तो कितना आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट वन। फिर हमें अब निकालना है टी टू। अब टी टू निकालने के लिए फिर क्या करना होता है, एच में टी नॉट को नहीं, अब टी वन को ऐड करना है क्योंकि हमें टी टू चाहिए, ठीक है। तो एच में यानी ज़ीरो पॉइंट वन में टी इधर भेजेंगे प्लस का हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट वन को ऐड करना है यानी कि ज़ीरो पॉइंट टू। इसी पे तो हमसे वैल्यू पूछी जा रही है। तो यहाँ पर समझने की चीज़ ये है, अगर एच दे दिया जब तो बहुत अच्छी बात है, क्वेश्चन में नहीं देता हमें तो हम अपनी तरफ से ही उस इस तरह का चूज़ करते हैं ताकि हम आंसर के बहुत बहुत करीब पहुंच सकें। देखो डायरेक्ट करने को ऐसे भी कर सकते हैं, टी नॉट पे वैल्यू दी है हमें वाई की और direct t is equal to zero point two पे वैल्यू निकाल देते, एच को हम नहीं लेते। एक्चुअली इसका रोल यहाँ पर यही है कि हम बिल्कुल एक्यूरेट वैल्यू तक पहुँच सके, उसके करीब पहुँच सके, क्योंकि जितना ही आप एच छोटा लेते हो ना उतने ही हम जो इसका आंसर आएगा ना, जो इसका सॉल्यूशन है उसके पास पहुँच पाएंगे। आप लोग अभी देखिएगा आगे क्वेश्चन में दिया भी हुआ है, यहाँ मैंने इसी तरह का एग्जाम्पल लिया है कि compare the result with the analytic solution. जो भी आप लोगों का इससे सॉल्यूशन आएगा Taylor series method से, उसे हमें एनालिटिक सॉल्यूशन से भी कंपेयर कराना होगा। एनालिटिक सॉल्यूशन का मतलब है जिस तरह से Differential Equation सॉल्व करते हैं उस तरह से इक्वेशन को सॉल्व करेंगे और वहाँ पर टी की वैल्यू 0.2 रख के देखेंगे कि वाई की वैल्यू क्या आती है, और फिर देखना आप कितनी एरर आती है वहाँ, कितना हम लोग आंसर से दूर हैं, कितना पास हैं। ठीक है, स्टार्ट करें। देखो Taylor series method में तो इतना एच का रोल नहीं है, हम आगे और मेथड पढ़ेंगे, वहाँ पर क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ था, नहीं दिया होता कि क्या एच लेना है, तो वहाँ हम इस तरह से चूज़ करते हैं। जैसे मान लो यहाँ पर 0.8 पे वैल्यू पूछता, टी इज इक्वल टू अगर 0.8 पे वैल्यू पूछता और अगर हम एच को 0.1 लेके चलते तो सोचो कितना लेंथी हो जाता है क्वेश्चन, कितनी बार हमें Taylor series method लगाना पड़ता। ठीक है, एक बार इस 0.1 के लिए निकालते, फिर 0.2, फिर 0.3, तो इसलिए हम इस कंडीशन में h is equal to ले सकते हैं 0.2 जब हमें t is equal to zero point eight पे वैल्यू पूछे, क्योंकि इसके बाद हमें 0.4 पे वैल्यू निकालनी है, फिर 0.6 और फिर 0.8। ये तो समझ आ रहा है ना कैसे मैं वैल्यूज़ निकाल रही हूँ ऐड करते हुए, कुछ भी नहीं, एच 0.2 दिया है ना और टी इज इक्वल टू क्या दिया है 0, तो 0 प्लस 0.2 0.2 ही आ जाएगा। उसके बाद 0.2 में क्या ऐड करोगे, 0.2 ही 0.4 आ जाएगा। 0.4 में क्या ऐड करोगे, एच की वैल्यू ऐड करती जानी होती है ना हमें, तो 0.6, फिर 0.6 में एच की वैल्यू ऐड करी 0.8, और यहाँ हम आंसर तक पहुँच जाएंगे कितने स्टेप में, तीन स्टेप में, फर्स्ट सेकंड और थर्ड स्टेप। ठीक है, अच्छा 0.2 पे भी तो आना होगा, चार स्टेप में हम लोग आंसर तक पहुंच जाएंगे। समझ आया? इस तरह से एच की वैल्यू चूज़ किया करो। यहाँ तो क्वेश्चन में दे ही दिया, कोई दिक्कत नहीं है। एक चीज़ और मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ पर सीधा सीधा दिया है Taylor series method का यूज़ करना है। अगर यहाँ पर कह देता कि using second order, using second order Taylor series method, अगर कुछ इस तरह से कह देता तो हमारा क्वेश्चन बहुत ईजी हो जाता। क्यों? यहाँ पर इसने कहा है सेकंड ऑर्डर तक बस Taylor series यूज़ करनी है। Taylor series तो याद होगी ही आप लोगों को, क्या होती है याद है ना, हम लोगों ने पढ़ी थी प्रीवियस लेक्चर में।
Taylor series क्या होती है, पी ऑर्डर तक हमने पढ़ी थी। Y T is equal to होता है Y T naught plus T minus T naught Y dash T naught plus T minus T naught का square Y double dash T naught और अपॉन में फैक्टोरियल टू प्लस इस तरह से चलता जाएगा। हमने पढ़ी थी पी एट ऑर्डर तक, मतलब टी माइनस टी नॉट की power P upon factorial P और वाई को पी टाइम्स डिफ्रेंशिएट कर रखा है। ठीक है, ठीक है। मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में जो क्वेश्चन कराया था वहाँ कहा था कि आप यहाँ इन्फिनिटी तक जा रही है ये सीरीज़, तो solution कैसे निकालोगे, कहीं पर स्टॉप हो जब भी तो हम इसे कैलकुलेशन करेंगे, कैलकुलेट करके solution तक पहुँच पाएंगे। तो मैंने कहा था लगभग फोर्थ ऑर्डर तक ले लिया करो, ये टू है, थर्ड और फोर्थ टर्म और लेकर वहाँ तक लेकर solution निकाल दिया करो। ठीक है, इन जनरल हम इतना ही लेकर आंसर निकालते हैं, बट यहाँ क्या दिया सेकंड ऑर्डर, कितना इजी हो गया, हमें बस यहीं तक लेना है, सिर्फ यहीं तक सीरीज़ को लेना है और आंसर कितनी जल्दी आएगा, आगे की कैलकुलेशन बच गई। यहाँ सिर्फ स्क्वायर तक करना है, थर्ड पावर फोर्थ पावर हमें निकालनी ही नहीं है, तो इसलिए क्वेश्चन इजी हो जाता है। एग्जाम में आया था सेकंड ऑर्डर के लिए, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ। मैं आपसे फिर कहना चाहूँगी, एन ए के क्वेश्चन बहुत ईजी आते हैं एग्जाम में, अच्छे से अटैम्प्ट कर लोगे, बस थोड़ी सी स्पीड होनी चाहिए कि कैलकुलेट आप जल्दी से जल्दी कर सकें। कैलकुलेशन नहीं आती है, साइंटिफिक कैलकुलेटर यूज़ आता है एट्टी टू एम एस का, यही अलाउ है वैसे तो एग्जामिनेशन हॉल में, यदि कई बार ध्यान नहीं दिया जाता तो हंड्रेड एम एस का भी अलाउ कर देते हैं एग्जामिनेशन हॉल में कैलकुलेटर, बट ये अलाउ नहीं है, हो सकता है आपको रोक लिया जाए। हमारे टाइम में कई बच्चे लेकर आए थे, उनके लिए और भी इजी रहता है, इसमें थोड़े से और फंक्शन होते हैं, ठीक है, बट आप लोग एट्टी टू का ही लेके जाइए, क्योंकि अगर यहाँ पर आपको रोक लिया एग्जामिनेशन हॉल में तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा। एट्टी टू छोड़ो, आपके पास कुछ भी नहीं रहेगा, हंड्रेड की बात नहीं है, एट्टी टू भी नहीं रहेगा, तो इसलिए एट्टी टू को ही लेके जाओ एग्जाम में, ठीक रहेगा। चलो अब जल्दी से क्वेश्चन करते हैं, बहुत लेट हो गया वैसे ही। देखो तो मैंने आपको Taylor series यहाँ बताई, हम लोग यहाँ सेकंड ऑर्डर के लिए नहीं कर रहे हैं, आप लोगों को बता दिया सेकंड ऑर्डर के लिए बात आएगी तो सिर्फ यहीं तक लेकर सीरीज़ और सॉल्व कर लेना क्वेश्चन जैसे हम अभी कर रहे हैं, हम लेकिन फोर्थ ऑर्डर तक का कर रहे हैं। तो देखो टी बराबर जीरो पॉइंट टू पे वैल्यू निकालनी है, लेकिन एच दिया हुआ है जीरो पॉइंट वन, तो इसका मतलब है पहले आप लोगों को यहाँ पर टी की वैल्यू जीरो पॉइंट वन रख कर वैल्यू निकालनी है, समझ रहे हो ना, ध्यान से देखो, टी की वैल्यू जीरो पॉइंट वन पे पहले हमें निकालना है, इस मेथड से क्या आंसर आएगा, तो फटाक से निकालते हैं। यहाँ मुझे दिखाई दे रहा है Y dash T naught, Y dash है क्या हमारे पास? बिल्कुल है, D Y upon D T को ही तो वाई डैश कहते हैं, क्या नहीं कहते? कहते हैं ऑफकोर्स। तो यहाँ से मुझे बताना एक बार, Y dash plus y is equal to दिया है माइनस टू टी, ठीक है। वाई डैश की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी minus two t minus y, ठीक है। वाई डैश तो आ गया। क्वेश्चन में वाई सीरीज में वाई डबल डैश की भी ज़रूरत पड़ती है, वो भी निकाल लेते हैं। वाई डबल डैश का मतलब है वाई डैश को एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दिया, यानी वाई को दो बार डिफ्रेंशिएशन कर दिया। तो टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करो, माइनस टू तो एज इट इज़ रहेगा, टी का हो गया वन, माइनस वाई का differentiation y dash, simple, y triple dash निकालो। ये मैं यहाँ टी नहीं लिख रही हूँ, ब्रैकेट में अंडरस्टूड है ये चीज़, मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बता दी, ठीक है। चलो फिर डिफ्रेंशिएशन करना है एक बार और, तो कांस्टेंट का तो जीरो हो जाएगा, वाई डैश का हो जाएगा वाई डबल डैश, माइनस का माइनस आ गया। एक बार और करना है क्योंकि हम फोर्थ ऑर्डर तक लेके चलते हैं, एक बार और कर देते हैं, वाई ट्रिपल डैश हो जाएगा, डिफ्रेंशिएशन तो करना है, ठीक है। हमें लेकिन वैल्यू टी पे नहीं चाहिए, टी नॉट पे चाहिए, बिल्कुल टी नॉट पे निकाल लेते हैं। वाई डैश टी नॉट क्या आ जाएगा, वाई डैश टी नॉट का मतलब है टी नॉट की वैल्यू रख देनी है ज़ीरो, ठीक है। और यहाँ पर क्या आएगा फिर y dash zero, y dash zero हमें निकालना है अभी, ठीक है। वो कैसे निकालेंगे, वाई डैश की वैल्यू है ही, यहाँ पर हम लोगों ने क्या करा है, टी की जगह टी नॉट ही तो रखा है, तो रखो ना minus two t naught, t naught की वैल्यू ज़ीरो है, माइनस वाई, यहाँ पे टी है ना ब्रैकेट में, नॉर्मल सी चीज़ें बता चुके हैं। तो वाई टी मतलब वाई टी नॉट और वाई टी नॉट मतलब वाई ज़ीरो, इसकी वैल्यू माइनस वन, तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया। तो यहाँ से मुझे बताओ वाई डैश की वैल्यू वन नहीं आ गई क्या, आ गई। इसी तरह से यहाँ रखनी है। अब y double dash t naught is equal to minus two minus y dash t naught, ठीक है, minus two minus y dash t naught, y dash t naught की वैल्यू अभी अभी निकाली है माइनस थ्री। क्लियर। हम वैल्यूज अभी आराम से निकाल रहे हैं, मुझे पता है अगर आप लोगों को आती होगी तो आपको अभी बोरियत फील होगा, बट हम क्वेश्चन स्टूडेंट्स एक दो ही अटेम्प्ट कर रहे हैं, सारे तो पॉसिबल नहीं है ना, इसीलिए चाहती हूँ आराम से करें। Minus y double dash minus y double dash क्या आएगा, t naught, y double dash t naught की वैल्यू माइनस थ्री, ये हो गया प्लस। अगर देखो ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए ना तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ इतना सिंपल ही है, यहाँ पर कैलकुलेशन कुछ करनी ही नहीं पड़ रही, नहीं तो कई क्वेश्चन में थोड़ी सी और टर्म्स होती है, यहाँ पर कैलकुलेशन में टाइम लग जाता है। इसीलिए बार बार कह रही हूँ कि कैलकुलेशन अच्छी बनाओ, स्पीड अच्छी बनाओ। Y triple dash t naught की वैल्यू प्लस थ्री है, माइनस यहाँ पर है तो ये माइनस आ जाएगा। सारी वैल्यूज़ क्या नहीं आ चुकी, देख लेते हैं, सीरीज़ पता लग जाएगा। ये रही हमारे पास सीरीज़, वाई टी, टी की वैल्यू हम लोग रख रहे हैं ज़ीरो पॉइंट वन, ठीक है। वाई ज़ीरो पॉइंट वन की वैल्यू हम लोग निकालना चाह रहे हैं। क्या है y t naught, y t naught का मतलब क्या है, माइनस वन, क्वेश्चन में ही दे दिया था। टी की जगह हम लोग ज़ीरो पॉइंट वन लिख रहे हैं, माइनस टी नॉट की जगह हम लोग ज़ीरो लिख रहे हैं। वाई डैश टी नॉट अभी अभी वैल्यू निकाली थी, वाई डैश टी नॉट की ये रही one, plus t minus t naught का स्क्वायर अपॉन फैक्टोरियल टू, तो ज़ीरो पॉइंट वन माइनस ज़ीरो का square upon factorial two, y double dash t naught value अभी अभी निकाल के चुके हैं माइनस थ्री, ठीक है, प्लस अब क्या आएगा, टी माइनस टी नॉट का cube upon factorial three, y triple dash t naught, zero point one minus zero cube upon factorial three, ये है यहाँ पर three, plus zero point one minus zero की पावर फोर फैक्टोरियल फोर और ये माइनस थ्री। बस हम फोर्थ टर्म तक ही लेके चल रहे हैं, मैंने आप लोगों को पहले भी समझाया था, ठीक है। फैक्टोरियल की वैल्यूज़ आप लोगों को याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, निकाल लेते हैं, याद होगी तो बस थोड़ा सा टाइम बच जाएगा, ठीक है। फैक्टोरियल फोर का मतलब क्या है, four into three into two into one, तो चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस, इसका तीन दूनी छः और इसकी तो है ही दो। तो आप लोग कैलकुलेशन कीजिए कैलकुलेटर में आराम से। देखो कैलकुलेशन करने का सीधा सा तरीका है, इनका स्क्वायर करो, अपॉन में वही फैक्टोरियल टू लगाओ। देखो ऐसे नहीं बता पाऊंगी, अगर आप लोगों को कैलकुलेशन में थोड़ी सी भी दिक्कत है ना तो मैं कह रही हूँ यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोज़ हैं, बहुत सारी, वो आराम से कैलकुलेशन सिखाती हैं, आप लोग उन्हें देख लीजिए। यदि फिर भी आप लोगों को दिक्कत आती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, हम कैलकुलेटर चलाना भी सीख लेंगे जो हमारे यूज़ आने वाला है एग्ज़ाम में, ठीक है। तो आप लोग इसे सॉल्व करिए स्टूडेंट्स, मैं डायरेक्ट आंसर लिख दूँ क्या, है ना, मैं मेथड तो आप लोगों को समझ आ ही गया, तो मैं डायरेक्ट आंसर लिखती हूँ। देखो एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूँ, यदि थोड़ा बहुत आंसर आप लोगों का बुक से मैच नहीं होता है ना तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। एनए का पेपर ऐसा पेपर है, हम लोग यहाँ पर कोई एक्यूरेट आंसर नहीं निकाल रहे, एक एवरे-, एवरेजन निकाल रहे हैं कि हम आंसर तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं, हम यहाँ एक्यूरेट नहीं निकाल रहे हैं एनए में, numerical Analysis में। देखो एग्जैक्ट solution तो जब आएगा ना जब आप इस सीरीज़ को बिल्कुल लास्ट तक लोगे और इन्फिनिटी तक जा रही है, हम लोग लास्ट में ले क्या, हम लोग यहीं पे तो छोड़ रहे हैं, फोर्थ टर्म तक ही तो छोड़ रहे हैं ना, आगे की तो हम ले ही नहीं रहे, तो आगे की भी कुछ ना कुछ तो वैल्यूज़ होंगी ना, वो ऐड हो रही होंगी, तो फिर हम एक्यूरेट solution तक तो कैसे पहुंच सकते हैं। तो इसीलिए हमेशा ध्यान रखो, बुक से अगर आंसर मैच नहीं होते हैं तो घबराने की बात नहीं है, आप लोग सही कर रहे हैं, बस मेथड सही होना चाहिए। इसीलिए कहते हैं फोकट के नंबर है एनए में, मेथड के नंबर हैं। तकरीबन इस टाइप का कुछ आंसर आएगा आप लोगों का।
ठीक है, देखो अगर चाहो तो यहाँ पे चार तक भी छोड़ सकते हो, लेकिन कैलकुलेटर में जब आगे की डिजिट लिखी आती है तो लिखने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। वैसे एग्ज़ाम में पाँच तक तो देखो लेना ही लेना है। बीएससी में हम लोग तीन या चार तक लेते थे, बट अब आप पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, एमएससी में है तो पाँच या छः तक डिजिट लीजिए डेसिमल के बाद। एक दो तीन चार पाँच छः सात, हमने सात तक लिए। एमएससी के स्टूडेंट को छः सात, मतलब पाँच तो मैं मिनिमम बता रही हूँ, इतनी लेनी ही चाहिए। ठीक है, फटाक से आगे चलते हैं। वाई ज़ीरो पॉइंट वन पे वैल्यू निकालनी है, क्वेश्चन में हमसे ज़ीरो पॉइंट टू पे पूछ रहा था। अब क्या करें, तो अब क्या करना है, सिंपल सा टी नॉट अभी हमें ज़ीरो दिया था ना, अब हमें टी नॉट क्या ले लेना है एक तरह से ज़ीरो पॉइंट वन। क्वेश्चन में क्या कही थी कि जब टी की वैल्यू ज़ीरो है तो वाई की वैल्यू माइनस वन है, तो हम इससे एक स्टेप आगे बढ़े, टी की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट वन पे वाई की वैल्यू निकाल ली, ये रही। ठीक है, ये वैल्यू यहाँ पे लिख दो। अब हमसे पूछ रहा है क्वेश्चन में टी बराबर ज़ीरो पॉइंट टू पे, तो क्या दिक्कत है, इसको आप टी नॉट की तरह बिहेव कर लो ना। यहाँ पर ये टी नॉट था ना, ये why not था, तो इन दोनों को आप ऐसे ही बिहेव करो ना। अब हम लेके चल रहे हैं कि टी नॉट तो ज़ीरो पॉइंट वन है, why not ये है minus zero point nine one four five one two five, और हमें अब टी बराबर ज़ीरो पॉइंट टू पे वैल्यू निकालनी है, वाई की क्या होगी, जैसे हमने यहाँ निकाली है, सब कैलकुलेशन करी इसी तरह से। बहुत ईजी है, कोई घबराने की बात नहीं है। देखो करके देख लेते हैं। यहाँ पर भी सीरीज़ तो यही यूज़ आनी है, सीरीज़ तो यही है ना, Taylor series एक याद करनी है। यहाँ पर टी की वैल्यू बदल चुकी है, ज़ीरो पॉइंट टू आएगी, टी नॉट ज़ीरो पॉइंट वन आएगा, टी की वैल्यू पता लग गई, टी नॉट की वैल्यू पता लग गई, y dash T naught, y dash zero point one की वैल्यू चाहिए। अरे वाई डैश तो है ही ना मेरे पास, ज़ीरो पॉइंट वन पे तो चाहिए वैल्यू, तो यहाँ पे टी नॉट की जगह तुमने अभी जीरो लिखा था, अब ज़ीरो पॉइंट वन लिख दो। टी नॉट की जगह ज़ीरो पॉइंट वन ले रहे हो ना अब, और why not की जगह क्या ले रहे हो, तो बस ये वैल्यूज़ यहाँ पे रख दो और कैलकुलेशन करनी और कुछ नहीं। वाई डबल डैश तो निकाल ही रखा है, अब हमने वाई डैश टी नॉट की वैल्यू निकालनी है। यहाँ टी नॉट हमें लेना क्या है, ज़ीरो पॉइंट वन, और why not क्या लेना है ये, तो बस यहाँ पर फिर क्या दिक्कत है वैल्यू निकालने में, बस सिंपल सा है। जहाँ भी आप लोगों के पास यहाँ पे टी है ना, आप टी की वैल्यू ज़ीरो ना लेके ज़ीरो पॉइंट वन लेनी है और why not की वैल्यू माइनस वन ना लेकर ये लेनी है। शुरू में माइनस वन था क्वेश्चन में, अब ये ना लेकर अभी अभी निकालिए ये वाली वैल्यू लेनी है। इसी तरह से सिंपली आप लोग यहाँ से निकालिए स्टूडेंट्स, टाइम बचाते हुए मैं डायरेक्ट वैल्यू बता देती हूँ आप लोगों को।
देखो y dash t naught, t naught यहाँ पे क्या है 0.1, ठीक है, इसकी वैल्यू आएगी आ, तकरीबन आती है इसकी 0.71451। इसी तरह से डबल डैश के लिए वैल्यू आ जाएगी minus two point seven one four five one. ऐसी ट्रिपल डैश के लिए वैल्यू आ जाएगी two point seven one four five one, ठीक है। वाई फोर्थ के लिए आ जाएगी minus two point seven one four five one. अरे देखो ये कितना इजी है, यहाँ पर दिक्कत कहाँ है, वाई डबल डैश निकाल लोगे, यहाँ पे सिर्फ वाई डबल डैश ही तो है, यही वैल्यू तो है, बस माइनस का ही तो फ़र्क है। और फिर यहाँ पर क्या ये वाली वैल्यू नहीं है, सिर्फ माइनस का फ़र्क है, कुछ लग रहा है यहाँ, केवल माइनस का फ़र्क है, केवल माइनस का फ़र्क है, ठीक है। वैल्यूज़ आ गई, यहाँ पर रख दें, वाई डैश की आ गई, डबल डैश की आ गई, इसी तरह से थर्ड और फोर्थ वाले के लिए आ गई ये वैल्यूज़, ठीक है। सिंपली रख दो क्वेश्चन में अपने, लिख दो substitute these values in the Taylor series और आंसर निकाल दो, क्या आ जाएगा। देखो कई बुक्स में आप लोग देखोगे यहाँ पर जैसे हम लोगों ने क्या करा समझने के लिए टी नॉट और वाई नॉट इस तरह से लिखा है, सिर्फ नोटेशन का फ़र्क है। इसको क्या करते हैं कई लोग वाई वन लिख देते हैं, वाई ज़ीरो पॉइंट वन वैल्यू निकाली ना, वो आ गया वाई वन। और अब जो तुम जीरो पॉइंट टू पे वैल्यू निकाल रहे हो वाई की, इसको कह देते हैं वाई टू, ठीक है। तो यहाँ पर टी वन और वाई वन कर लेते हैं कई लोग, टी वन और वाई वन, ये वाई वन की तो वैल्यू निकाली है ना, तो इसको वाई वन लिख देते हैं और इसको टी वन। तो यहाँ पर ऐसी तरह से फिर Taylor series में कर देते हैं। क्या कर देते हैं वो Taylor series में, हम लोग जहाँ क्या लिखते हैं कि Y T is equal to Y T naught, तो वो वाई टी वन कर देते हैं। तो फिर क्या है, Taylor series जिनको याद है उस हिसाब से हमें एक रिदम में याद है कि हाँ टी नॉट आता है, फिर T minus T naught, Y dash T naught, इस तरह से चलता है। तो वो टूट जाती है, थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो जाती है एग्जाम में। तो इसी से बचने के लिए मैं इस तरह से समझाने की कोशिश करती हूँ, मैं भी इसी तरह से पढ़ती हूँ ताकि टी नॉट वाला ही हमारे माइंड में बना रहे Taylor series और उसे भूले ना हो, ठीक है। तो आप लोग अगर देखते हो किसी बुक्स में तो कंफ्यूज मत होना, सिर्फ नोटेशन का फ़र्क है, ठीक है। टी नॉट की वैल्यू अभी हमें क्या लेनी है, 0.1। तो बिल्कुल ऐसी तरह से आप लोग लिखिए अपनी Taylor series को और फिर सारी वैल्यूज़ हैं उनको लिखिए। तो मैं डायरेक्ट लिखूँ क्या, तो उस तरह से आप लोगों के पास देखो y ज़ीरो पॉइंट टू की वैल्यू आ जाती है, मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ minus zero point eight five six one nine zero four, तकरीबन इस तरह की वैल्यूज़ आएंगी। तो देखो numerical Analysis से हमने ज़ीरो पॉइंट टू पर वाई की वैल्यू निकालनी चाहिए। अब मैं एनालिटिक solution निकालती हूँ। हमने बीएससी में बहुत पढ़ा Taylor series method तो पढ़ा ही है, एनए वगैरह, लेकिन बीएससी में एक differential equation का पेपर चलता था तो हम लोगों ने वहाँ बहुत differential equation सॉल्व करी है। तो जल्दी से एक differential equation दी है First Order की, वहाँ तो हम लोगों ने सेकंड ऑर्डर तक की सॉल्व करी है। First Order की differential equation दी है, बस इसे जल्दी से सॉल्व कर दो। कैसे करोगे? First Order की differential equation है, याद है कुछ? अच्छा आप लोग ही बताइए। I F निकालते थे, ई की पावर कुछ, I F कैसे निकालते थे इस तरह की इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए? ई की पावर जो यहाँ पे लिखा है, अच्छा इस तरह से मैं आप लोगों को एक बार बता ही देती हूँ। देखो मैं चाहती तो आप लोगों को यहाँ डायरेक्ट बता सकती थी, बट मैं आप जब तक क्लियर नहीं करती हूँ ना पूरी चीज़ जो मुझे आता है मैं नहीं बताती, तो मुझे ऐसा लगता है कि मुझे बताना चाहिए, स्टूडेंट्स के साथ मैंने धोखा कर दिया। हाँ ठीक है, तो अगर आप लोगों को लगता है, देखो बताने में चीज़ें, वीडियो तो लेंदी होता ही है ना, लेक्चर लेंदी तो होता ही, यदि आप लोगों को इससे दिक्कत है, ज़्यादा लेंदी रहता है लेक्चर, तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है, मेरे स्टूडेंट्स से नहीं मेरे छोटे भाई बहनों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप लोग एक बार बता दीजिए कमेंट में कि ज़्यादा लेक्चर लेंदी लग रहा है तो हम लोग चीज़ों को थोड़ा सा छोटा करते हुए चलेंगे। ठीक है, हम लोग यहाँ डायरेक्ट आप लोगों को बता देंगे, फिर ज़्यादा नहीं जाएंगे लेंदी है। ठीक है, देखो आप लोगों ने कुछ इस तरह की पढ़ी होगी, आज तो बता ही देती हूँ, कमेंट बॉक्स में बताना, फिर उस तरह से पढ़ेंगे। D y upon d x plus p of x y is equal to q of x, कुछ पढ़ा है? यहाँ कोई भी एक्स का फंक्शन होगा, मल्टीप्लाई में उसके वाई आएगा, यहाँ कोई भी एक्स का फंक्शन होगा। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले I F निकालते हैं, वो होता है ई की power p x d x. आज जो आप लोगों की क्वेश्चन है कुछ इस तरह से है, d y upon d t plus y is equal to minus two t. ठीक है, यहाँ पर भी देख लेना आप लोग, देखो मुझे अब कंफर्म याद नहीं आ रहा है, थोड़ा सा कंफ्यूज हो गई हूँ, इसी तरह की होती है ऐसे इक्वेशन। अगर फिर भी ऐसा नहीं है तो आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा, कुछ अलग होती हो, ऐसा लग रहा है शायद यहाँ भी कोई एक्स का फंक्शन आता हो, नहीं आ सकता, फिर वो First Order की कैसे रहेगी, फिर भी आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा। ठीक है, हम चलते हैं आगे। कुछ इस तरह की इक्वेशन होती है, यहाँ तो केवल एक्स का फंक्शन होता है, मैं कंफर्म हूँ आर एच एस का। यहाँ भी सेकंड टर्म भी यही होती है, कोई एक्स का फंक्शन होगा और उसके मल्टीप्लाई में वाई आएगा, वाई ये वाला जिस, ठीक है, और यहाँ ये एक्स रहता ही है। तो आप लोग देख लीजिएगा, वैसे मैं जहाँ तक है यही होती है, बट 99% हूँ, श्योर नहीं हूँ, 1% कंफ्यूज हो रही हूँ, तो आप लोग चेक कर लीजिएगा। तो इस तरह से हम I F निकालते हैं। तो यहाँ पर पी एक्स क्या दिया हुआ है आप लोगों को, यहाँ कोई एक्स का फंक्शन है क्या? नहीं, तो हम ले लेते हैं 1।
क्योंकि x का फंक्शन नहीं है, इस वन को मैं x की पावर जीरो तो कह सकती हूँ, किसी की भी पावर जीरो हो तो वैल्यू वन हो जाती है। तो ये x का फंक्शन नहीं आ गया क्या यहाँ पर? आ गया ना, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, e की पावर इंटीग्रेशन में वन डी एक्स, तो वन का क्या हो गया x, तो e की पावर आ गया x, ठीक है। सॉरी सॉरी ये हमारे यहाँ पर वेरिएबल t है, यहाँ हम लोगों ने t लेना है, ठीक है। ये फॉर्मूला x के हिसाब से लिख दिया मैंने, आप लोग t के हिसाब से लिखिए। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा t। इसके बाद हम लोग solution निकालते हैं, इस तरह से लिख लीजिए। solution निकालते हैं, वो क्या होता है ध्यान से समझिएगा। y मल्टीप्लाई में आई एफ जो आप लोगों का ये निकाला है, ठीक है, इज इक्वल टू इंटीग्रेशन जो भी आप लोगों को यहाँ पर क्यू एक्स है ये आ जाता है, ठीक है। क्यू एक्स यहाँ हम लोगों को दिया हुआ है माइनस टू टी, इंटू में आता है आई एफ जो कि हमें दिया हुआ है ई की पावर टी, ठीक है, प्लस में आता है कोई भी कांस्टेंट सी, इंटीग्रेशन है तो डी टी तो ऑफकोर्स आएगा ही, अगर x का फंक्शन है तो x आ जाएगा डी एक्स, ठीक है। यही फॉर्मूला होता है y इंटू आई एफ जो भी आप लोगों का निकाला है, Q X multiply I F plus C, ठीक है। आई एफ की वैल्यू ई की पावर टी दी है तो y इंटू ई की power t is equal to minus two, तो कांस्टेंट है इंटीग्रेशन से बाहर ले लो, t इंटू ई की पावर टी बचा इंटीग्रेशन में। फर्स्ट इंटू सेकंड मान के इंटीग्रेशन नहीं कर सकते क्या आई लाइट से, ये फर्स्ट फंक्शन ये सेकंड फंक्शन माइनस टू। अब देखो फटाक से करो इंटीग्रेशन, क्या होता है, फर्स्ट फंक्शन को रखा, सेकंड का इंटीग्रेशन जो कि ई की पावर टी हो गया, आगे माइनस फर्स्ट का डिफ्रेंशिएशन टी का डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा, सेकंड का इंटीग्रेशन ई की पावर टी आ जाएगा, और फिर होता है कंप्लीट का इंटीग्रेशन, तो ई की पावर टी ही है। देखो इस तरह से तो होता है ना फॉर्मूला, फर्स्ट फंक्शन को रखा, सेकंड का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन जो भी आप लोगों का एक्स है टी है, ठीक है, सेकंड का इंटीग्रेशन और फिर इस कंप्लीट का इंटीग्रेशन, ठीक है, ये पूरा फॉर्मूला होता है। तो फर्स्ट इंटू सेकंड वाली टर्म तो आ गई, माइनस टी का डिफ्रेंशिएशन वन हो गया, ई की पावर टी का इंटीग्रेशन ई की पावर टी हो गया, ई की पावर टी इंटू वन, ई की पावर टी आ गया, और फिर ई की पावर टी का दोबारा इंटीग्रेशन करवा रहा है ये, तो ई की पावर टी ही आ जाएगा, प्लस में सी माइनस टू ई की पावर टी कॉमन ले सकते हैं, t minus one plus C, y e की पावर टी के चल रहा है, ठीक है, इक्वल। तो y की वैल्यू निकालना चाहते हैं, ई की पावर टी को डिवाइड में भेज दो, तो माइनस टू ई की पावर टी से ई की पावर टी यहाँ कैंसिल हो जाएगा, यहाँ आएगा सी अपॉन ई की पावर टी।
तो ई और टी को मैं ऊपर लेके जाऊंगी तो ये हो जाएगा माइनस टी। ठीक है, वाई आ गया, वैल्यू किस पे निकालनी है, ज़ीरो पॉइंट टू पे, minus two, zero point two minus one plus आगे क्या आएगा सी, ई की पावर माइनस टी की वैल्यू क्या रख रहे हो, zero point two. Simple y का मतलब वाई टी है ना, तो टी की जगह ज़ीरो पॉइंट टू लिख दिया मैंने। ठीक है, समझ आया। अब कई बच्चे यहाँ कंफ्यूज होंगे, सी तो है ही नहीं हमारे पास। देखो यही चीज़ें हमें एग्जाम में ध्यान रखनी है। मैंने पहले भी निकाल सकती थी सी की वैल्यू, बट आप लोगों को यहाँ पर अटकने के बाद याद रहेगा एग्जाम में। अगर हमें जब तक पता है चीज़ें अटकते नहीं है ना तो एग्जाम में याद नहीं रहती हैं। अब यहाँ पर अटके हो ना तो आपके माइंड में क्लिक करा कि सी की वैल्यू तो है ही नहीं, कैसे निकालोगे वैल्यू। अगर मैं पहले ही निकाल देती सी की वैल्यू तो शायद आप एग्जाम में भूल जाते। मुझे बताओ क्वेश्चन में नहीं दिया था क्या y zero is equal to minus one, यानी जब टी की वैल्यू ज़ीरो है तो वाई की वैल्यू माइनस वन है, दिया तो था। तो इस इक्वेशन में अगर मैं ज़ीरो पॉइंट टू की जगह एक बार ज़ीरो पॉइंट वन लिख दूँ तो क्या आ जाएगा, y zero point one is equal to, sorry y zero, zero point one से कैलकुलेशन हार्ड हो जाएगी। ज़ीरो पॉइंट वन से वैल्यू है हमारे पास, हमने अभी एन ए से निकाली, numerical Analysis वाले Taylor series method से हम लोगों ने निकाली, लेकिन ज़ीरो पे हमें दिया हुआ है, ये ज़्यादा ईजी है। टी की वैल्यू हमने ज़ीरो रखी, माइनस टू, टी की वैल्यू ज़ीरो रखी, प्लस सी, टी की वैल्यू ज़ीरो रखी, तो यहाँ से मैं नहीं निकाल सकती सी की वैल्यू। वाई जीरो की वैल्यू माइनस वन दी हुई है, ज़ीरो में से वन गया minus one, minus one minus two plus two हो गया, प्लस किसी की भी पावर ज़ीरो हो तो वैल्यू वन होती है, c, c is equal to यहाँ से क्या आ जाता है, इसको इधर भेज दिया, माइनस वन माइनस टू हो जाएगा माइनस थ्री। क्या सी की वैल्यू नहीं आ गई? तो इस तरह से एग्जाम में याद रखनी है चीज़ें कि कंडीशन हमें दी होती है, solution हम लोग आराम से निकाल सकते हैं, बस थोड़ा सा आप लोग अच्छे से क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए। तो y zero point two is equal to यहाँ से इजीली आ जाएगा, सिर्फ सी की वैल्यू रखो माइनस थ्री, ये ई की पावर माइनस ज़ीरो पॉइंट टू किसी को नहीं आती है निकालनी, ठीक है। अब ये मत बोलना दुनिया में ही किसी को नहीं आती, नहीं भैया आती है, हमें नहीं आती है ना अभी निकालनी, और हमारा ये काम भी नहीं है कि हम इसकी वैल्यू निकालने बैठ जाए। हमें अभी पढ़ना है एन ए का पेपर, अभी हमें ये देखना है कि Taylor series method को कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसलिए आप लोगों को यूज़ करना है कैलकुलेटर और वैल्यूज़ फाइंड आउट करके यहाँ पर रख कर आंसर तक पहुँचना है। तो आप लोग जब निकालेंगे तो वाई ज़ीरो पॉइंट टू की वैल्यू आ जाएगी, क्या आएगी, मैंने भी निकाल के ये देखी थी, कुछ इस तरह की आती है zero point eight five six one nine two three with minus sign. तो आप लोग मुझे बताओ अभी हमारी वैल्यू Taylor series से क्या आई थी, Taylor series से वैल्यू आई थी, क्या आई थी, minus zero point eight five six one nine zero four. Nine तक तो देखो हम लोग सही पहुंच गए, ये थोड़ा सा बाद की डिजिट अलग लग रही है। तो हम इसका मतलब बहुत क्लोज पहुँचे हैं। हम लोगों ने यहाँ पर फोर्थ ऑर्डर तक यूज़ किया था ना, यदि सिक्स्थ ऑर्डर तक यूज़ करते, एट्थ ऑर्डर तक यूज़ करते तो शायद और करीब पहुँच जाते आंसर के। समझ रहे हैं? तो इसीलिए यहाँ ये नहीं समझना है कि हमारा गलत है, बिल्कुल सही है। एरर तो आती ही आती है क्योंकि हम लोग आगे की टर्म्स को छोड़ रहे हैं, फोर्थ ऑर्डर तक ही पढ़ रहे हैं। समझ आया? तो यही होती है एरर। जो वो कंपेयर करा रहा था ना, तो हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि यहाँ पर एरर बहुत ही माइनर है, हम लोग तकरीबन बहुत ही आंसर के क्लोज पहुँच चुके हैं। आप चाहें तो एग्जाम में लिख दीजिएगा, लैंग्वेज में लिख लेते हैं इस तरह से। देखिए इस तरह से लिख लीजिए कि हम रिजल्ट को कंपेयर करते हैं इस वाले रिजल्ट को जो कि हमने न्यूमेरिकल निकाला है उसके साथ, ये न्यूमेरिकली निकाला है उसके साथ, तो हम लोग देखते हैं बहुत ही क्लोज है, बहुत ही पास है, फाइव डेसिमल तक तो मैच कर ही रहे हैं। हम क्या ऑब्जर्व करते हैं कि ये एग्री हो रहा है फाइव डेसिमल तक। ठीक है, समझ आया? तो स्टूडेंट्स इतने इजी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, ये तो मैंने आप लोगों को समझाया इसलिए आधा घंटा लग दिया। पंद्रह मिनट में आप लोग इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। पंद्रह मिनट लगेंगे क्योंकि फर्स्ट टाइम करोगे तो देखो कैलकुलेशन में टाइम लग सकता है। एग्ज़ाम तक प्रैक्टिस करते जाओ बहुत जल्दी हो जाएगा। ज़्यादा क्वेश्चन तो करने नहीं है ना एग्ज़ाम में, बहुत कम क्वेश्चन करने हैं। आपकी बार अभी तो पता है आप लोगों को कितने करने हैं कितने नहीं। ठीक है, तो आराम से पढ़ के जाओ, आराम से क्वेश्चन को अटैम्प्ट करो। देखो हम लोगों ने थ्योरी में एक पढ़ा था ट्रंक्शन एरर, और तो उसका हम लोग ट्रंक्शन एरर का हम लोगों ने अभी क्वेश्चन नहीं करा है, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम इसका एक और क्वेश्चन देख लेंगे। ठीक है, सो थैंक यू स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।